है, साथ में शोरी मार्केट है, एशिया की सबसे बड़ा कपड़ा। मास्क ना लगाने वाले लोगों का चालान कर रही है, उनको रोक टोक कर रही है और से इस गंभीर बीमारी से बचा जा सके। उन तो पहले के मुकाबले जो है का इलाका सबसे ज़्यादा माना जाता था, लेकिन जो है अब लोग है इसे डर के चलते अब लोग चालीस प्रतिशत ही ज़रूरत का जो काम है ज़रूर लिए वो बाहर से निकल रहे हैं। और पुलिस जो है बार बार लोगों से अपील भी कर रही है, लोकल प्रशासन भी बार बार अपील कर रहा है कि घरों से कम ही निकले। उसका असर देखने को ROHTAK में ज़रूर मिल रहा है। आप बात कर सकते हैं कि पहले के मुकाबले अब जो है भीड़ कम होती जा रही है और लोग करके घूम रहे हैं और साफ ही तौर पर आप देख सकते हैं कि ये असर भी देखने को मिल रहा है। आप कि पुलिसकर्मी जो है लोगों को ए, मास्क को लेकर के अवेयरनेस कर रहे हैं और समझा रहे हैं कि मास्क कितना ज़रूरी है इस कोरोना जैसी महामारी से निपटने के लिए। जी, तो आप किस तरीके से लोगों को अवेयर कर रहे हैं भाई साहब, किस तरीके से लोगों को अवेयर कर रहे हैं मास्क नहीं लगाने के लिए?
ऐसा है, बीमारी है, बीमारी से बचने के लिए लोगों को ये बताना बहुत ही ज़रूरी है कि मास्क लगाएं। कोई भी बीमारी है उससे बचाव मिल सकता है। मेरी यही रिक्वेस्ट है कि मास्क लगाएं और अपना नियमों का जो सरकार ने नियम तय किए हैं,
जो भीड़ होती थी उसके मुकाबले अब कितनी भीड़ है?
अब उसके मुकाबले थोड़ा प्रभाव जा रही है दिन प्रतिदिन, पहले से कम है और आगे अगर यही बीमारी रही तो धीरे धीरे
तो लोगों में मास्क को लेकर के अवेयरनेस दिख रहा है क्या?
हाँ बहुत प्रभाव पड़ा है। बहुत सी हमें कंट्रोल भी की है और ज़्यादातर प्रभाव इतना पड़ रहा है कि तकरीबन पब्लिक मास्क लगा हुए दिखाई दे रही है।
पुलिस प्रशासन की तरफ से क्या प्रयास किए जा रहे हैं?
पुलिस प्रशासन की तरफ से ये प्रयास है सभी पब्लिक को, चाहे कोई भी हो, उसको रोका जाए, उनको मास्क के बारे में समझाया जाए और बीमारी से जितना भी बचा जा सके अपने घर पे ही रहे ताकि बाहर ना निकले, उसी बीमारी से बचा जा सकता है।
चालान भी किए जा रहे हैं बगैर मास्क के लोगों के चालान भी किए जा रहे हैं?
क्या जी? हाँ, बगैर मास्क के हैं तो पब्लिक के चालान भी किए जा रहे हैं, उनको समझाया भी जा रहा है और ज़रूरी काम हो तो ही घर से निकलें, अन्यथा घर पे ही रहें।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि पुलिस जो है सड़कों पर काफ़ी मौजूद है यहाँ पर और लोगों से बार बार अपील कर रही है कि मास्क लगाकर ही घर से निकले और ज़रूरी काम हो तो ही घर से निकले। वहीं ROHTAK की में अगर बात देख लिया जाए तो ROHTAK का ये किला रोड है, सबसे ज़्यादा भीड़ यहाँ पर होती है, लेकिन अब आए दिनों अगर बात करें तो यहाँ पर काफ़ी भीड़ देखने को मिल सकती थी, लेकिन अब जो है भीड़ जो है धीरे धीरे कम होती जा रही है। इसका असर ज़रूर कोविड महामारी के चलते लोगों पर, व्यापारियों पर, हर वर्ग पर ज़रूर पड़ा है और व्यापारी भी काफ़ी इस गंभीर सिचुएशन से निपटने के लिए तैयार हैं। व्यापारियों की तरफ से भी बार बार अपील भी की जा रही है कि कम से कम घरों से बाहर निकलें, मास्क लगाकर ही कोई भी सामान खरीदे, खरीदारी करनी है, कोई भी खरीदारी करनी है तो मास्क लगा कर ही जाएं। वहीं आप देख सकते हैं कि ऑटो भी ये पूरा शहर ही जो ये है ये काफ़ी भीड़ भाड़ यहाँ पर होती थी, लेकिन अब जो है भीड़ कम होती ज़रूर जा जा रही है। इसका असर जो है लोगों में कोविड महामारी को लेकर के काफ़ी देखने को ज़रूर मिल रहा है। लोग जो है काफ़ी अवेयर भी हो रहे हैं, लेकिन काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जो मास्क नहीं लगा रहे हैं और वो मानने को तैयार ही नहीं है कि कोविड जैसी महामारी से है भी या नहीं। लेकिन ख़ासतौर पर डॉक्टर्स, ROHTAK पी जी आई के डॉक्टर्स की अगर बात करें तो आधे से पचास परसेंट से ज़्यादा जो है डॉक्टर पॉजिटिव ज़रूर आए हैं, कोविड पॉजिटिव। ऑक्सीजन की यहाँ पर ROHTAK में भी सिचुएशन जो है अभी कंट्रोल में है और कुछ व्यापारी हैं, दुकानदार भी हमारे साथ हैं, उनसे भी हम बात करेंगे कि किस तरीके से पहले कितने कस्टमर यहाँ पर आते थे और अब जो है किस तरीके का माहौल है। जी जी कोविड चला हुआ है, लेकिन कितना असर अब देखने को मिल रहा है?
बाज़ार बिल्कुल स्लो चल रहा है, लोगों के मन में भय पैदा हुआ हुआ है। सच सच भी है, ये काफ़ी फैला हुआ है कोरोना आजकल, इसलिए ग्राहकों में बिल्कुल ग्राहक नहीं है, काम बिल्कुल स्लो है।
तो आप लोग अवेयर भी कर रहे हैं लोगों को मास्क लगाने?
बिल्कुल कर रहे हैं जी, अपनी सेफ्टी दूसरों की सेफ्टी।
बिल्कुल, जिस तरीके से दुकानदारों का कहना है कि हम लोगों को अवेयर भी कर रहे हैं, लोगों को समझा भी रहे हैं कि मास्क लगाकर ही दुकानों पे आए, अपना ज़रूरी सामान खरीदें। वो एक दुकानदार और हमारे साथ उनसे भी बात कर लेते हैं कि किस तरीके का पहले कितनी भीड़ रहती थी और अब कितनी भीड़ है।
दस रोज तो काफ़ी भीड़ पहले बहुत होती थी, ये दो तीन रोज से कोरोना कुछ ज़्यादा फैल गया है, इसलिए लोगों के मन में डर पैदा हो गया है, इसलिए लोग कम निकल रहे हैं।
तो आ, मास्क जिस तरीके से काफ़ी कस्टमर ऐसे भी आते होंगे जो मास्क कम लगा रहे हैं।
देखो जी, पचानवे परसेंट लोगों ने डाले हुए हैं, पाँच परसेंट है ऐसे, बस किसी का लूज है, कोई थोड़ी लापरवाही करते हैं, लेकिन गलत बात है।
तो असर देखने को मिल रहा है।
हाँ जी, असर तो बहुत है। अब ये देखो, इन्होंने मास्क नहीं डाला हुआ, अब डालना चाहिए सबको, अपनी सेफ्टी है।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से दुकानदार जो हैं वो ग्राहकों को अवेयर भी कर रहे हैं और साथ में दुकानदारी भी कर रहे हैं और लोगों को समझा रहे हैं कि इस गंभीर बीमारी से कैसे निपटा जाए।